प्रेंड्स मेरा नाम गोविंद है और आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे कि कैसे आप टैनिस की बॉल से ओफ कटर और लेक कटर करा सकते हो प्लीज अगर आप एक फास्ट बोलर हो तो वीडियो को पूरा वाच कीजिएगा और अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिए तो फ्रेंड्स पहले मैं आपको बताता हूं कि ओफ कटर में आपकी ग्रिप पोज क्या होती है फिर आपको क्या करना है आपको अपने दो फिंगरों को ऐसे बैंड करना है फिर आपको बाल को अपने दो फिंगरों के बीच में ऐसे लॉक करना है और आपका उठा ऐसे रहेगा को क्या करना है कि आपको फिंगरों की हैल्प से बाल में एक रोटेशन करेट कर हे तो फ्रस्ट ऑफ औल आपको उपने दो फिंगरों को ऐसे बेंड करना है फिर आपको बॉल को फिंगरों के बीच में ऐसे लोक करना है आपका थम एसे रहिएगा आपको एकदम simply आना है और बॉल को ऐसे release करना ऐसे आईसे friend मैं आपको फिर से बता दूँ कि off cutter में आपको आना है, आपको ball को ऐसे release करना है, like this, simple एकदम, और फ्रेंट्स, leg cutter में आपको आना है, और आपको ball को ऐसे release करना है, like this, ऐसे, फ्रेंट्स, अगर आपको ball को ज्यादा turn कराना है, तो आपको एक बात का हमेशा द्यान रखना है, कि आपको ball को हमेशा एकदम normal grip करना है, आपको ball को ज़्यादा tight मत पकड़ना, अगर आप ball को ज़्यादा tight पकड़ोगे, तो आप अपने finger से ball में rotation create नहीं कर पाओगे, जिस वज़े से आपकी ball जो होगी ना, आपकी ball ज़्यादा spin नहीं होगी, तो friends मैं आपको फिट से बता दूँ, off cutter में आपको क्या करना है, आपको ball को अपने दो finger के बीच में ऐसे lock करना है, और आपका thumb ऐसे रहेगा, और आप अपने finger की help से ball में ऐसे rotation create करोगे, I hope आपको ये video अच्छा लगा हो, तो please मेरे channel को subscribe कीजे, like कीजे, share कीजे, thanks for watching.